दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने गुजरात के मौर्वी सिटी में हुई दिन्दहाडे संसनी खेजड कैती की वारदात में वांटेड दो लूटेरों को दिल्ली से गिरफतार किया है गुजरात पुलिस को इंपूट मिला था कि दोनों बदमाश दिल्ली में हैं इसके बाद दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल से जानकारी साजहा की गई जिसके बाद इनकी गिरफतारी ISBT कश्मीरी गेट इलाके से की गई है गिरफतार आरोपियों के नाम जयदीप और संदीप हैं इनके पास से 315 बोर की एक पिस्टल, 6 जिंदा कार्टूस और लूटी गई रकम का 3,90,000 कैश बरामत किया गया स्पेशल सेल टी सीपी प्रमोज सिंग कुश्वाह ने बताया की स्पेशल सेल को गुजरात पुलिस से इन्फोर्मेशन मिली थी की गुजरात के मोर्वी सिटी में डकैती की वारदात को अंजाम देने के बाद वॉंटेड दो मदमाश दिल्ली के रास्ते हरिद्वार भागने की योजना बना रहे है ACP अतर सिंग की सुपरविजन वा स्पेशल सेल साउथ रेंज के इस्पेक्टर शिव कुमार वा पवन कुमार के नित्रित्व में एक टीम ने 30 सितंबर 2021 को गुजरात पुलिस से मिली गुप्ट सूचना पर काम करना शुरू कर दिया स्पेशल सेल को टेक्निकल सविलांस वा मुखबिरो से टीप मिली की गुजरात वांटेड दोनों लूटेरे हरिद्वार जाने के लिए ISBT कश्मीरी गेट आने वाले है गुप्ट सूचना पर टीम ने 30 सितंबर 2021 और 1 अक्टूबर 2021 की दर्मियानी रात को ISBT कश्मीरी गेट के पास स्पेशल सेल ने जाल बिचाया लगभग 32 संदिग्धर व्यक्ति आते दिखाई दिये पुलिस की नाकाबंदी देख दोनों संदिग्धर व्यक्तियों ने भागने की कोशिश की स्पेशल सेल टीम ने दोनों संदिग्धर को दौर कर दबोच लिया गिरफतार लुटेरो की पहचान गाव बंगवाडी ठाकरा, राजकोड गुजरात निवासी 23 वर्षी जैदीप नंजी भाई व गाव पच्छोहा, प्रयाग राज निवासी 30 वर्षीय संदीप राजपुत के रूप में हुई है इनके पास से 315 बोर्ड की एक पिस्टल, 6 जिंडा कार्टूस और लुटी गई रकम का 3,90,000 कैश बरामद हुआ है दोनों लुटेरे दिनांक 28 सितंबर 2021 को दोपहर करीब एक पंदरा गुजरात के मोरवी शहर में बंदूप की नोख पर दिंधाडे संसनी खेज डिकेती की वार्दात को अन्जाम देकर फरार हो गए थे गिरफतार दोनों लुटेरों ने 28 सितंबर 2021 को दुपहर करीब एक पंद्रा गुजरात के मोर्वी शहर में बंदूप की नोप पर दिंधारे संसनी खेज लुटपाथ की वारदात को अंजाम दिया था गिरफतार बदमाशों ने बताया कि जैदीब द्वारा दी गई सूचना के आधार पर बाइक सवार दोनों ने मोर्वी शहर में अपनी अक्टिवा स्कूटी पर जा रहे एक व्यवसाई को रोक लिया था उन्होंने उसकी आखों में मिर्च पाउडर फेका और बंदूप की नोग पर उसे नगदी लूटने का प्रयास किया पीडित ने विरोध किया जिससे नगदी से भरी पॉलीथिन की थेली फट गई और नगदी के बंडल बिखर गए कारोबारी के समर्थन में जुटे लोगों ने लुटेरों के साथ मार फीट की दोनो आरोपितों ने नगदी का एक हिस्सा एकत्र किया और मौके से अपनी बाइक पर फरार हो गए दोनों आरोपी बदमाश पुलिस से बचने के लिए हरिद्वार जा रहे थे लेकिन हरिद्वार जाते समय दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने उन्हें दिल्ली में ही पकड़ लिया आरोपी संदीप एक कुख्यात अपराधी है जो पहले आठ अपराधिक मामलों में शामिल है जिसमें तीन सशस्त्र डकैती तीन गंभीर चोड पहुँचाने के मामले शामिल है संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है रहे हर पल चौकस और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना न भूले